दोस्तों, आज हम लेटरल व्यू ओफ थोरेसिक वर्टेब्रा के उप़ चर्चा करते हैं इसकी एनाटमी के उप़र और जैसा के आप जानते हैं के थोरेसिक वड्टेब्र, सर्वाइकल वर्टेब्र और लंबर वर्टेब्रा थोड़ी थोड़ी डिफरेंट होती हैं तो हम मुख्य रूप से सबसे पहले थोड़े से वर्टेब्रा की चर्चा करते हैं क्योंकि इससे ribs attach होती हैं तो इसकी इसमें maximum anatomical features होते हैं यह इसका positive aspect है और सबसे उपर से यदि हम चलें तो यह जो एक नम a ज świat यeरा नूमबर और तीन नम BR एक नमबर यह दो नम्मर और साथी साथ sonstars prene यह जो तीन चीज़ह आप देख रहे हैं यह जो मिशीन आप देख रहे हैं तीन ऐ तानियों फैसे पर उर यह जो फैसेट मैं यह रिग के attachment के लिए ये basically होते हैं तो इनको हम facets कहते हैं इसके बाद अगली जो structure होती है one two three facets हो गये हैं और अगली जो structure है जो को आप number पर चार पर यहां पर आप देखेंगे कि पांच छे जो है यह तो आर्टिकुलर्ट सर्फेसिज हैं और number चार पर जो है यह एक महत्वपूर्ण structure है जिसको हम intervertebral foramen कहते हैं या intervertebral foramen भी इनको कहते हैं क्योंकि यह दो होते हैं दोनों तरफ और इनका महत्व क्या होता है कि यहां से जो spinal narus होती है वो निकलती है spinal narus का exit होता है तो यह intervertebral foramen, sorry इसके बाद जो पांच और छे नंबर पर आप structure देख रहे हैं वो यह पांच नंबर की structure हो गई है यह यह superior और जो छे नंबर की जो structure होगी वो यह इस तोरी inferior पांच नंबर की inferior आर्टिकुलर सर्फेस यानि कि ऊपर वाली जो वर्टेवरी है उसकी नीचे वाली होगी inferior आर्टिकुलर सर्फेस और जो छे नंबर पर है यह नीचे वाली वर्टेवरा की său-pearire के अर्टिकुलर सर्फेस होगी जो की उपर वाली की inferior आर्टिकुलर सर्फेस से आर्टिकुलेशन करेगी यह निकी जो आर्टिकुलेशन होता है हन- डोनों का तो inferior आर्तिकुलर प्रॉसेस और superior aRT कोलेश प्रोसेस यह दो चीजे यहां पर होती हिए थोरेसिक वर्टेब्री की आगे की अनाटमी में आप देखेंगे साथ नंबर जो साथ नंबर की जो इस्ट्रक्चर है बेसीकली यहां पर जो आप देख रहे हैं बीच में आप डिस्क भी देख पा रहे होंगे आराम से दो डिस्क जांपर डिस्क लिखा हुआ है जो दोनों वर्टेबर को support करती है जो 7 नंबर है यह pedicle है एक वर्टेबर का क्या है यह pedicle है वीच का जो हिस्सा होता है इसको हम pedicle कहते हैं और दोनों वर्टेबरी यह डिस्क के द्वारा supported होती है आप देख रहे हैं बीच में इंपोर्टेंट है कहीं और यह prolapse हो जाती है और दोनों आर्टिकलर सरफेस से जोड़ी रहती है और पीछे की तरफ की जो प्रॉसेस हैं वो मैंने आपको बता दिए जिसमें के इंटरवर्टेबल फोरामिना होते हैं अब यह लेमिना होते हैं आठ नंबर पर जो आप देख रहे हैं और जब यह डिस्क प्रोलैप्स होती है जो प्रोसेस होती है इसकी तो इसको कहते हैं लेमिना क्या कहा जाता है इसको लेमिना यह आठ नंबर पर आप सामने देख रहे हैं नीचे की तरफ जो है यह दूसरी प्रोसेस होगी लेकिन आठ नंबर पर जो आप देख रहे हैं यह लेमिना है इसके बाद और यह जो व торского renda के नीचे की और आप इसको यह एप्रिशेट कर सकते है इसको हम कहते हैं ट्रान्स वर्पना कि इसको नाम है وہ है ट्रांस वर्स फ्रॉसस। अब इसको हम क्या कहते हैं ट्रांस फ्रॉसस प्रॉसस जो बाहर की तरफ निकली युए structure होती है उसको process बोलते हैं और transverse मतलब जो कि transverse direction में होती है उसको transverse process कहा जाता है यह आप देख सकते हैं उपर की और side में निकले ही transverse नमबर नॉट और जो नमबर 10 है बाहर की तरफ news जैसे निकला हुआ बाहर की तरफ snowman की आकरती में जो यह निकला हुआ है इसको हम कहते हैं spinous process और दोस्तों जब spinal anesthesia लगा जाता है तो इन ही spinous process के बीच वाला जो structure होता है उसको हम देखते हैं उसी spinous process को feel करके इन दोनों के बीच में ही हम लोग प्रिक करते हैं और एलेक्तिनोड इस्पेस तक जाते हैं और दोस्तों जो 11 नंबर है यह पूरी बोडी है इस वर्टेब्रा की यह बोडी है और बोडी के उपर आप देख रहे हैं डिस्क है तो इस प्रकार से यह इसकी anatomy